जय जोहार संगवारी हो, स्वागत है आप सबके आप मन के अपन चैनल में। त संगवारी हो, आज हमन बात करबो छत्तीसगढ़ के एक ऐसे कलाकार के बारे में जेकर नाचा और नाटक में बहुत ही ज़्यादा शौक रहिस हे। जी हाँ संगवारी हो, त आज हमन बात करबो दाऊ Ramchandra Deshmukh जी के बारे में। जी हाँ संगवारी हो, त वीडियो पे बने रहा, वीडियो ला शुरू करथन। दाऊ Ramchandra Deshmukh जी के जन्म 25 अक्टूबर 1916 में दुर्ग जिला के पिनकापार नामक एक गांव में होए रहिस हे। ओकर पिता श्री गोविंद प्रसाद एक संपन्न किसान रहिस हे। बालक रामचंद्र बचपन से ही नाटक और नाचा के में भाग लेने लगत रहिस हे और बहुत ही ज़्यादा नाटक और नाटक और नाचा के शौकीन रहिस हे। वे स्वयं पारंपरिक नाटक और रामलीला में भाग लेवत रहिस हे। दाऊ रामचंद्र देशमुख के जीवन एकदम सिंपल से रहिस हे। मानवीय व्यवहार और छत्तीसगढ़ के संस्कृति के प्रति बहुत ज़्यादा वो जागरूक रहिस हे। छत्तीसगढ़ अंचल में पूरा संस्कृति के पुनर्जागरण कर। अगर ओकर शिक्षा के बात किया जाए तो प्रारंभिक शिक्षा स्थानीय विद्यालय में पूरी करे के बाद नागपुर विश्वविद्यालय से कृषि विषय में स्नातक के उपाधि प्राप्त करिस। नागपुर विश्वविद्यालय से ही ओहर वकालत के परीक्षा भी पास करिस हे। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान वे महात्मा गांधी जी से के संपर्क में आए के बाद वो कुछ समय के लिए वर्धा आश्रम चले गिस। एकर विवाह प्रख्यात स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर खूबचंद बघेल जी के सुपुत्री राधाबाई से होइस। विवाह के बाद Ramchandra Deshmukh दुर्ग जिला के बघेरा ग्राम में एक उन्नत कृषि अनुसंधान के साथ स्थानीय जड़ी बूटी और गठियावात, लकवा जैसे बीमारी के इलाज करत रहिस हे और वैसे ही अपन जीवन ला बितात रहिस हे। यही समय ओहर छत्तीसगढ़ के ग्रामीण संस्कृति ला निकटता से देखिस और वर्ष 1950 में दाऊ Ramchandra Deshmukh अपन साथी मन के सहयोग से छत्तीसगढ़ देहाती कला विकास मंडल के स्थापना करिस, जेकर मुख्य उद्देश्य नसीहत के नसीहत और तमाशा के तमाशा ओहर तत्कालीन नाच जोड़ते हुए बोध ला जोड़ते हुए प्रयास करिस। और वह उन्नीस सौ इक्यावन में ये संस्था नरक और सरक करिस। इसी बीच अधिकांश कलाकार प्रसिद्ध रंगकर्मी हबीब तनवर के साथ दिल्ली चले गए, जहां अंतर्राष्ट्रीय मंच में छत्तीसगढ़ के लोक कला संस्कृति ला पहचान मिलिस।
वर्ष उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ उनहत्तर तक रामचंद्र देशमुख ह अपन संपूर्ण समय जनसेवा और समाज सुधार के कार्य में लगा दिस। छत्तीसगढ़ अंचल के सम्मान बोधक व संस्कृति के प्रतीक चंदैनी गोंदा के लिए खुमान साव, भैयालाल हेड़ाऊ, लक्ष्मण मस्तुरिया, प्रेम साइमन जैसे अनेक कलाकार ओकर मंच से में संपर्क ओकर अनेक कलाकार एमे चंदैनी गोंदा के प्रथम प्रदर्शन किया गिस। ये कार्यक्रम के माध्यम से दाऊ जी अपन पिछले पचास वर्ष के कला साधना अंचल के संस्कृति और सामाजिक धरोहर ला सफल प्रदान करिस। चंदैनी गोंदा के मंचन छत्तीसगढ़ अंचल के अलावा उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, दिल्ली, मध्य प्रदेश में सफलतापूर्वक किया गिस। अखिल भारतीय लोक कला महोत्सव यूनेस्को द्वारा आयोजित भोपाल सम्मेलन में ये कार्यक्रम के सराहना किया गिस। ये सफलता में के प्रेरक होके दाऊ रामचंद्र देशमुख सन उन्नीस सौ चौरासी में पंडित पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी द्वारा रचित कारी नाटक के मंचन करिस, जेमे नारी उत्पीड़न व सामाजिक कुरीति पर जबरदस्त चोट किए गे रहिस हे। ओकर अगली प्रस्तुति देवार डेरा भी रहिस हे, जो तत्कालीन समाज से उपेक्षित देवार समाज के समस्या पे आधारित रहिस हे। तेरह जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे में रात के हृदय गति रुक जाए के कारण रामचंद्र देशमुख जी के देहवास हो गए, निधन हो गए। जी हाँ संगवारी हो, त संगवारी हो ये तो रहिस हवे रामचंद्र देशमुख जी के बारे में कुछ जानकारी। अगर वीडियो आप मन ला पसंद आइस होही त वीडियो ला लाइक, चैनल ला सब्सक्राइब जरूर कर लिया संगवारी हो। तब तक के लिए जय जोहार।